जी हाँ आपने तीस मार्खा तो बहुत देखे होंगे लेकिन आज हम आपको साल 2017 के कुछ ऐसे तीस मार्खां से रूबरू करवाने वाले हैं जो अपने बयानों के चलते न सिर्फ सुर्खियों में चाय रहे बलकि उनके बयानों ने देज भर में कोहराम मचा कर रख दिया नमस्कार मैं हूँ निखिल त्रिपाठी थोड़ा सा छोटा थोड़ा सा मोटा और अकले से एकदम तेज तर्रा लेकिन कुछ लोगों से थोड़ा सा कम जिनकी बात आज हम करने जा रहे हैं अब सोनु भाई साहब की ही बात ले लीजे अरे वही बॉलीवूट के सुरो के शहनशा सोनु निगाम इनको तो आप अच्छी तरह से जानते ही हैं इनकी नींद में खलल क्या पड़ा इन्होंने अजान को ही मुद्दा बना लिया और बन बैठे तीस मार खा और कर दिया ट्विट फिर क्या था मच गया संग्राम और हो गया दसलाग का फत्वा जा रही और आखिर में उनके सर मुद्वाने तक की नौबत आ गई चाहे वो मंदर हो चाहे वो गुरुद्वारा हो चाहे वो मस्जिद हो वहाँ पर loudspeaker कोई दिने चिस necessity नहीं है यह क्योंकि loudspeaker का अविशकार edition की electricity की बाद में हुआ है तो यह कोई धरम का हिस्सा नहीं है कि बहुत स़ँचिव से चलती आ रही बार ये एक मेरे साथ से, जब किसी मंदिर के ओपर или किसी मजिद के ओपर लाउसपिक लगाए जाता है, तो ये एक स्टेक्र के बूल जारी तो कि मैं दखो तुम सबको बता रहे हूँ, यहां पर मेरा रिलिजन कब चलता है मेरे साथ सिए गुंदा-गर्दी है! यह मेरा माना है आपके लिए शायद यह लाड़ प्यार होगा मेरे लिए लाड़ प्यार नहीं है मेरे लिए यह गुंदागर्दी है कि अच्छा प्यारे तो सुनो और इसका जवाब अजा होती है दो मिनट के लिए दो मिनट के लिए और इनकी ही निकिन में खलर पर जाता है आजान जरूरी है लाड़ स्पीकर नहीं इससे बढ़िया इससे अच्छा उत्तर अगर आपको समझ में नहीं आरा तो तो पर में क्या कह सकता हूँ एमत बटिल साथ में ये बात कही है कि आजान जरूरी है लाड़ स्पीकर नहीं मैं हिंदू के कह रहा हूँ आर्टी जरूरी है लाड़ स्पीकर नहीं इक ही बात है आप बात के क्रक्स को समझे आप घुमा भिरा कि ना कहिए बात एक बात है कि उसका सर को टकला करके जोब कर चुके हैं दूसरी बात है कि उनके गले में फटीचर से फटीचर क्वालिटी का जूता का माला डालेगा एकदम लोकल क्वालिटी का जूता का माला डाल के तीन नंबर उसे हिंदुस्तान के जितने 100, 125, 1.500 या 200 जितने भी हिंदुस्तान के पॉपुलेशन हैं हर घर घर में जाके अगर वह माफी माँगे के वो हिंदुस्तान के शान के खिलाफ बात किया है तो फिर ऐसा काम जो करवाएगा या फिर वो खुद करेगा तो ऐसा इनसान को मैं अपने तरफ से 10 लाग रुपया इनाम दूंगा तो सुना आपने अब आईए बात करते हैं एक ऐसे मुद्दे पर जो तो है आस्था का वीश है लेकिन नेता उस पर राजनीती करने से बास नहीं की हाथी है जी हां राम मंदिर का मुद्दा जब से मुद्दा उठा है तब से लेकर अब तक इस मुद्दे पर अपने बयानों आईए देखते हैं इसलिए नहीं पढ़ाना चाहिए जो राम का विरोत मंदिर का करते थे अब वही राम भक्त होके कार सेवों होकर इंटे लेकर के आ रहे हैं राम जन्व मोंविक पर राम मंदिर ही बनेगा और कुछ नहीं बनेगा वही बनेगा उसी प्रावलुक में बनेगा उनी पत्थरों से बनेगा और उनी की अधवाई में बनेगा जो इसका जंडा उठाकर गतव 20-25 वर्शों से चलते हैं उस जगा पर सिर्फ राम मंदिर ही बनेगी कुछ नहीं बनेगा कौन है मोहन बगवत RSS के चीफ हो सकते हैं सुप्रीम कोर्ट तो तुम नहीं हो तुम सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो नहीं लिखने वाले हो मोहन बगवत तुम सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्स तो नहीं हो तुम हिंदुस्ताइन के बादेशा तो नहीं हो तुम इंदुस्ताइन के एक अधना शहिरी हो तुमको जितना आक है मुझे भी उतना आक है कैसा मोहन बगवत कह सकते हैं कि उस जगापर सिर्फ मंदिर बनेगी अगर तुम हमको डराने के लिए कह रहे हो तो याद रखों डरने वाले नहीं है तो सुना आपने क्या बोले ओवैसी साहब अरे भाई ये जनाप भी कुछ कम नहीं है भारत में रहते हैं और भारत माता की जै बोलना जनाप को कताई सुईकार नहीं और भागवत साहब पर तो इन्होंने अपनी पूरी भडास निकाल दे और बन बैठे बयानों के तीस मार्खा लेकिन जावेद अक्तर साहब ने भारत वासियों की लाज रख ली समाज के लिए संगटित गुणसंपन देश के लिए गुणसंपन बनाना है और अपने जेश को विश्व गुरु को प्राप्त करा देना है सारी दुनिया में भारत माता की जै ओ उस्पूर्त जै ओ यह हमको करना है जिसी रोग रहे हम अपने सामुए संकर पकियां तो बारत माता की जै कर दो संग में एक ही जै कर आच जलता है बारत माता की जै को कुछ लिए हम पूछना चाहते है आरसस के मौहन बगवश साहब से जोने नाक्तूर के साहब के मुल्क में ऐसे लोग है कि उन्हारा नहीं लगा दे भारत माता की जै का उनको सिखाना पड़ेगा मौहन बगवश साहब मैं नहीं लगाता नारा क्या कर दे आप मिले करे चुमि कि लगवश्य नहीं है को लुण करें आरे जह कि हंदोस्तान के कर्ष टुज्यम् में कर दो नहीं यह दावत माता की जै कोला है हंदोस्तान के एक स्टेट अंधा एक शहर हैजराबाद एक शहर के मोहले के लिए उनूने यह कहा कि वो भारत मासा की जय नहीं कहना था नहीं कहना था इसलिए कि सम्विधान उने नहीं कहता सम्विधान तो उने शिर्वानी पहनने को भी नहीं कहता और तोगी लगाने को भी नहीं कहता मैं यह जानने में इंटस्टेट नहीं है कि भारत माता की जाए कहना मेरा कर्तब है कि यह मैं जानना भी नहीं जाना इसलिए कि यह मेरा कर्तब नहीं मेरा अधिकार और मैं कहता हूँ भारत माता की जाए भारत माता की जाए भारत माता की जाए भारत माता की जाए भाई बहा क्या करारा जवाद दिया है जावे दक्तर साहब नेव ऐसी साहब को और हमारे देशवासियों का सर गर्व से उचा कर दिया कुछ और भी ऐसे बयानों के तीसमार्खा हैं हमारी लिस्ट में लेकिन उससे पहले एक अल्प विराम क्योंकि हमारी सूची जरा लंबी है जनाब तो समाजवादी पार्टी की आन बान और शान आजम खान जी हाँ कोई भी मुद्दा हो कोई भी साल हो और जनाबी आलम का बयान नहों मतलब मुद्दे के साथ साथ साल भी अधूरा रहे गया जनाब अपने बयानों से तीसमार्खा बनने के चक्कर में आजम खान साहब ने देश की रक्षा करने वाली सेना तक को नहीं छोड़ा इतना ही नहीं मुखबत की निशानी और पूरे देश को अजूबे के तौर पर पूरे विश्व में गौरानवित करने वाले ताजमहल को उन्होंने गिराने तक की बात कहड़ा लिए महीना देशर कर दोने पर प्राइवेट पार्स को काट पर साथ ले गए उन्हें हाथ से शिकायद नहीं प्रेस नहीं जिसम की जिससे सोने शिकायद आई उसे काट कर ले गए इतना वाह संदेश है जिस पर पूरे हिंदुस्तान पो श्रमिता होना चाहिए और सोचना चाहिए कि हम दुनिया को क्या पोड़ी राइस के लोगों ने सफ़ा करना चोड़ दिया एक के मौक्यवाद है बेटी बाद के पास नहीं गई बहें भाई के पास नहीं गई इस लिए कि उन्हें यह जड़त लागा कि उनके चेहरे और एंके लान की शराफ से उनकी हिवाद हो दिया नहीं पूल गया आजम खान खैर बढ़ते हैं आगे दो हजार सत्रा में देश के इतिहास में एक ऐसा मौका भी आया जब सत्ता सीन बीजेपी के खिलाव पूरा विपक्ष एक जुठ हो गया और विरोध इतना जबर्दस कि विपक्ष ने इवियम तक को नहीं बख्षा देश में जीद की हैट्रिक पर हैट्रिक हैट्रिक पर हैट्रिक मार रही और यूपी में धमाकेदार जीद से वापसी करने वाली बीजेपी पर विपक्ष ने न सिर्फ एवियम से छेड़चाल का आरोप लगाया बलकि लोगों के मतदान पर भी सवाल या निशान खड़ा कर दिया और बन बैठे बयानों के तीस मारखां। सविकार ही नहीं किया है। यहां मालीजे बोर्ट नहीं दिखा होगा, किसी ने ध्यान नहीं दिया होगा। बटन साइकल पे दवाया होगा, बोर्ट बीजेपी को चला गया होगा। लोग अभी भी भरोसा नहीं कर पा रहे हैं कि उन्होंने बोर्ट दिया और बोर्ट किधर चला गया। इसलिए हमने पहले भी कहा हम election commission की चुनोती ले करे डिकर ये कहे जिसको बदलना चाएे बदलने हम तो केवल शिकायत कर रहे हैं ये election commission को बताना चाएे कि आखिरकार machine क्यों खराब हो रही है हमारे देश के अंदर EVM के साथ चेड़ चाड़ कैसे की जा रही है उन्होंने दिखाया कि कितना आसान है छेड़ चाड़ करना और बहुत बड़े सर के उपर छेड़ चाड़ की जा रही है ये देश के लिए बहुत बड़ा खत्रा है, जनतंत्र के लिए बहुत बड़ा खत्रा है और देश के हर नागरिक को इसके खिलाफ अवाज़ रटाने का है सच पताएं, तो हमें भी अगर एक बार मौका मिल जाता ना तो उपर वाला जूट डबूल वाए, हम भी बड़े वाले नेता हुते चलिए, बयानों के तीस मारखा की लिस्ट में अब अगला नाम जो है वो नाम दुनिया का सबसे लोगप्रिये नाम है साल 2017 में पीम मोदी के बयान भी खासा चर्चा में रहे और जिसमें विपक्षियों को निशाना साधने का एक और मौका दे दिया यूपी में चुनाओ प्रचार के दौरान पीम मोदी के कबरिस्तान और शम्शान वाले बयान पर जम कर घमासान हुआ तो वहीं अपने बयानों से हमेशा चर्चा में रहने वाले बीजेपी के फायर ब्रांड नेता और सांसत साक्षी महराज ने पीम मोदी के बयान को हवा देते हुए कबरिस्तान को खत्म करने की सलाहदे डाली भायो बनो गाउं में अगर कबरस्तान बनता है तो गाउं में समशान भी बनना चाहिए अगर रमजान में बिजली मिलती है तो दिवाली में भी बिजली मिलनी चाहिए अगर कबरस्तान बने तो उसके बराव में समसान भी बने यह मोदी जी का वयान है तो वहीं अकलेश भाई साहब भी कहां चुप बैटने वाले थे गुजरात के गधो का हो रहे प्रचार का सहारा लेते हुए उन्होंने पियम मोधी पर जम करनीशाठा और सदी के महानाएक अमिताप बच्चं से अपील की कि वो गधो का प्रचार ना करे लेकिन पियम मोधी सवा सेर निकले उन्होंने गदों से प्रेणा लेनी की बात कहते हुए अकिलेश यादों को आईना दिखा दिया क्या एक गधे का बिग्यापन आता है बताओ गरीब लोगों किसान भाईयो एक गधे का ग्यापन आता है बिग्यापन हम तो इस सदी के बड़े महानायक से कहेंगे कि अब आप गुजरात के गधों का परचार मत करिए हम इस सदी के सबसे बड़े महानायक से निवेदन करेंगे कि अब आप गुजरात के गधों का परचार मत करिए और जिन्होंने एड़ देखा होगा वो जानते होंगे बताओ कहीं गधों का भी परचार होता है क्या अगर गधों का परचार होने लगा तो कैसे काम चलेगा तो बताओ गुजरात के लोग तो गुजरात के गधों का भी परचार करवा रहे हैं और हम पे आरोब लगा रहे हैं कि हमने कविर्स्तान और केवल उनके लिए काम किया है यह सबासो करोर देशवासी मेरे मालिक है वो मुझसे जितना काम लेते हैं मैं करता हूँ बिना छुट्टी लिए करता हूँ ठक जाओं तो भी करता हूँ कभी भूका रहा तो भी करता हूँ क्योंकि गदे से प्रिणा लेता हूँ और बड़े गर्वत से लेता हूँ ताकि इन सबासो करोर मेरे देश सबासों के लिए गदे से भी जादा मजदूरी करके उनके लिए काम आओं इस गवरों के साथ काम करता हूँ तो भाईया आप भी कभी गदे को आम मत समझना उसे बगार काम खमस समझना बहुत मेहनत करता है वो सब को प्रेणणा देता है वो तो फिर क्या था गदे से प्रेणणा लेकर हम भी तीस मारखा बन बैठे और करने लगे बड़े से बड़ा काम लेकिन अफसोस हम कधा नहीं बन पाए और ठक गए ठक के चूर हो गए मजबूर हो गए फिर क्या था दे दिया हमने उसे तलाक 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 और शुरू हो गया संग्राम कैसे बताऊं अभी नहीं एक छोटे से अल्प विराम के बाद अब बात करते हैं कैसे मुद्दे की जिसे मुसलिम महिलाओं को आवाज बूलंद करने पर मجबूर कर दिया पियम मोदी के सुर में सुर मिलाते हुए तमाम नेताओं और मुसलिम महिलाओं ने तीन तलाक को खत्म करने की मांग रकी तो वहीं कुछ नेताओं ने ट्रिपल तलाग पर अपने बयानों से कोहराम मचा दिया कौन है वो बयानों के तीस मारखा और उन्होंने क्या कुछ कहा जरा सुनिए जमीन तो बढ़ नहीं रही जमीन घट रही है और जनसंक्या बढ़ती चली जा रही है जैसे सुर्सा का मुँ बढ़ रहा था ऐसे जनसंक्या आज सुर्सा के मुँ की तरह बढ़ती चली जा रही है तो इस पर नियंत्रण की आवशक्ता है मैंने कहा था को लोगों को जातिगत की चर से निकल कर दलिगत की शर्सी निकल करके अब ये आवशक्ता आ गई है कि नारी का सम्मान करने के लिए इस सब्द का प्रियोकिया मैंने वो औरत कोई मसी नहीं है इसलिए ना 40 वीबी 40 बच्चे चलेंगे ना 3 तलाग चलेगा तलाग के मुद्धे पर भाती दिन्ता पाटी मुश्लिम महिलाओं के साथ ठड़ी है जो आकारान बेवजा और मंड़ा ने तरीके से जब चाहा तलाग दी थी यहां तक कि तलाग कोई आधार नहीं कोई अपनी हबस को पूरा करने के लिए लगातार पतनियां बदलते रहने का काम करें अपने ही बच्चों को अपने ही पतनी को शड़क पर भीक मांगने के मजबूर कर दे तो शाही बूट से इसे ना आप अच्छा कहेंगे न कोई दुटरा अच्छा कहेगा इस प्रकार की जो पीडित मिलाएं बुक्त भोगी मिलाएं है भातिंता पार्टी उनको शमाम दरने के लिए दाम करेंगी तो भाया विवादित फिल्मों के मामले में भी साल 2017 पीछे नहीं रहा अक्सर विवादों में रहने वाले डैरेक्टर अरे वही अपने संजे लीला भंसाली ची राजपूतों का तमाम विरोध होने के बावजूद उन्हें ने फिल्म पदमावती को बनाया और आखिर में जब फिल्म को रिलीस करने की बारी आई तो देश भर में फिल्म को लेकर संग्राम मच किया पूरी दुनिया में पधारो मारो देश की आवाज बुलंद करने वाले राजस्थान की करणी सेना ने अपने राजपूताना वियोहार को दिखाते हुए ऐसे ऐसे बयान दिये कि आखिरकार भनसाली और दीपिका पादुकोर को सुरक्षा देनी पड़ी क्या है वो बयान आपको भी सुनाते हैं लेकिन करनी सेना की इसी करनी ने उन्हें बना दिया बयानों का तीसमार खाँ पूरे देश के स्वाबिमान का पृतिक रानी पदमावती महासती पदमावती की जो चरित्र चित्र ने ये लोग गलत करने उसके खिलाब आवाज उटा रहा है हजारों साल पहले सिर्राम के भाई लक्षमन ने इसी तरह से एक आई थी महिला सिरलंका की और जो रावन की भेंती बार बार मना करने के बाद बार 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 चेता हुने देने के बाद वो नहीं मानी उसका नाक काटके उसको ये सजा दीती कि तेरी यही सजा है तु महिला ह हम हाथ नहीं उटा सकते पर तेरी यही सजा है और यह सजा अगर तु लेना चाहती है दीपिका पादुकोण तो सहर से राजपुत शत्रिये यह मजबूरन करेंगे च्छत्रिये समाज की तरफ से मैं यह घोशना करना चाहता हूँ और खुद स्वैम यह जुम्मेदारी लेता हूँ च्छत्रिये समाज की तरफ से कि अगर संजय लीला भंसाली और दीपिका पादुकोण जी ने पद्मावती फिल्म को वापस नहीं लिया तो हम चुप नहीं बैठेंगे उनकी हम जो पांच करोड रुपए का उनकी गर्दन काटने पर इनाम की घोशना करते हैं मैं कहता हूँ, जो नाग काटने की बात करते हैं, जो पांच करोड रुपे संजे लीला वंजाली की गर्दन काटने के लिए कैसे हैं, मित्रो, अगर हमें दस करोड भी देने पड़े, तो कह हम दे सकते के नहीं दे सकते? हम, तो बंधूओं, ये तो तो हमारे कुछ सामान निश्रेणी के तीस मार खाँ, अब आईए बात करते हैं बयानों के असली तीस मार खांकी, जो की हमारी सूची में पहले पाएदान पर हैं, जी हाँ, 2017 की जाते जाते कॉंग्रेस नेता मरी शंकर अईयर ने खूपसूर किया पटोरी, पियम मोदी के लिए अबद रिभाशा का इस्तमाल करने पर मरी शंकर अईयर को कॉंग्रेस पाल्टी से निश्काशन भी जैलना पड़ा, और मामला यहीं नहीं थमा, इसी बयान को लेकर उनको शर्मिंदगी भी उठानी पड़ी, और आखिरकार बाद में अईयर जिसको की हमारे अमबेटकर साब ने तैयार किया था, उसको पांच हिस्से में बांट कर, पांच अलग अलग कानून बना कर, उसको उन्होंने पारित करवाया, मतलब जो अमबेटकर जी की सबसे बड़ी खौईश थी, उसको साकार करने में एक व्यक्ति का सबसे बड़ा य कहें, और वो भी जबकि अमबेटकर जी के याद में एक बहुत बड़ा इमारत यहां उसका उद्गाटन हो रहा है, मुझको लगता है कि यह आदमी बहुत नीच किसम का आदमी है, इसमें कोई सभीता नहीं है, और ऐसे मौके पर इस प्रकार की गंदी राजनीती की क्या व अहले पाइदान पर रखे है, हमको मालूम है, सब मालूम है, लेकिन अब हम बिल्कुल नहीं बत्याएंगे, अरे गुस्ता नहीं हुए है हम, वो क्या है ना, समय समाप्त हो गया है, और कौन है बयानों के तीसमार्खा का असली सरदात, ये भी पता चल चुका है, तो वस ख बयान के धीसमार्खा